चाइनीज सिनेमा कंटेंट के मामले में अब के टाइम पे खत्म हो चुका है, बट एक टाइम था जब वहां पे भर भर के तुम्हें एंटरटेनमेंट देखने को मिलता था और मार्शल आर्ट फिल्में देखने को मिलती थी। स्पेशली ब्रूस ली, जिन्होंने कई सारे लोगों को इन्फ्लुएंस करा मार्शल आर्ट सीखने के लिए। और वहीं पे एक बच्चा आता है जिसका नाम है Stephen Chow, जो ब्रूस ली को देखकर मार्शल आर्ट सीखने गया। फिर मार्शल आर्ट सीखते सीखते उसे रियलाइज हुआ कि यार नहीं, मुझे एक्टिंग भी करनी चाहिए। जिस डायरेक्टर के बारे में शायद तुमने नहीं सुना होगा तो मैं एक इंट्रो दे देता हूं कि he is a legend director, he is a legend writer and he is a legend actor. आज के टाइम पे जो एसएस राजामौली को प्रशंसा हॉलीवुड में आरआर फिल्म की वजह से मिल रही है, 2004 में kung fu hustle की वजह से Stephen Chow को सेम तारीफें मिल रही थी और फिर उन्हें एक मॉडर्न एज कॉमेडी किंग का टैगलाइन दी गई थी। Stephen Chow के करियर के बारे में अगर अपन देखें तो कई सारे लोगों को ये मोटिवेट कर सकते हैं कि कहां से उठे थे और कहां ये पहुंच गए। एक्टिंग का शौक था, धीरे धीरे इनका स्ट्रगल करने के बाद में 1988 में इन्हें साइड रोल मिला the final justice में और 40 फिल्मों में अपना अपीयरेंस करने के बाद में फाइनली Stephen Chow ने सोचा कि नहीं, अब मुझे एज अ डायरेक्टर और राइटर भी डेब्यू कर देना चाहिए। और 1994 में उन्होंने डायरेक्टर डेब्यू किया और उनकी ये चार फिल्में कमाल की सक्सेसफुल हुई और चाइना में Stephen Chow का नाम चलने लग गया। एक फिनोमिनल सक्सेस उन्हें मिल चुकी थी इन चार फिल्मों से। बट फिर साल आता है 2001 का, जिसने Stephen Chow को इंटरनेशनली भी सक्सेस या कहो फेम दिलाई थी। वो फिल्म थी shaolin soccer. यह फिल्म बाहर के देशों में भी सेलिब्रेट की गई और इसने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन भी अच्छी कर ली और रिव्यूज तो इसने कमाल के कमाए थे। बट 2001 में वीएफएक्स वर्ड बहुत ही नया था, लोग इसे वीएफएक्स की बजाय कंप्यूटर वर्क कहा करते थे। और 2001 में इन्होंने मतलब बेसिकली Stephen Chow की फिल्मों का बनाने का तरीका कुछ ऐसा होता था, VFX plus comedy plus story line और plus Chinese culture and plus martial art, इन चीजों को मिक्स करके वो अपनी फिल्मों को बनाया करते थे। और फिर साल आता है 2004, जिस साल में हमें चाइनीज इंडस्ट्री या फिर कहो सिनेमा इंडस्ट्री की one of the best cult classic film देखने को मिली, जिसका नाम था kung fu hustle. इस फिल्म का पहले नाम होने वाला था कुंफू, उसके बाद में जो इसके हॉलीवुड के राइट्स खरीदा हुआ स्टूडियो था उन्होंने इसके पीछे हसल लगाया और इसका नाम हुआ kung fu hustle, जो कि एक डील इसलिए थी कि हसल यानी कि वेस्टर्न कल्चर में भी ये फिल्म प्रेजेंट होने वाली है, तो उसके पीछे एक्स्ट्रा नाम लगाने से ब्रांड प्रमोशन ज्यादा अच्छे से लोग पहचानेंगे इस फिल्म को, और वो चीज वर्क भी करी। इंटरनेशनली इस फिल्म को काफी अप्रेजल मिला था। और अब अगर मैं kung fu hustle के बारे में बात करूं तो ये एक्चुअली में kung fu hustle के ऊपर वीडियो नहीं है, ये Stephen Chow के ऊपर video. But kung fu hustle एक ऐसी फिल्म है जिस फिल्म के ऊपर अपन घंटों तक बात कर सकते हैं, वो इतनी कमाल की फिल्म बनाई गई थी। और उस फिल्म के अंदर बहुत से हॉलीवुड फिल्मों के रेफरेंस तुम्हें देखने को मिलेंगे।
Great power comes great responsibility.
Kung fu hustle के स्टोरी टेलिंग का तरीका बहुत ही ज्यादा डिफरेंट और बहुत ही यूनिक था, क्योंकि राइटर Stephen Chow थे तो उन्होंने इस फिल्म को काफी बेहतरीन तरीके से लिखा। और इस फिल्म में धीरे धीरे करके कैरेक्टर्स को इंट्रोड्यूस करवाया जाएगा। पहले इस कैरेक्टर को दिखाया जाएगा कि ये भी मार्शल आर्ट एक्सपर्ट है, फिर इस कैरेक्टर को, फिर इस कैरेक्टर, और फिर मिडिल में लैंड लेडी और उसके हस्बैंड को इंट्रोड्यूस कराया जाता है कि ये भी मार्शल आर्ट एक्सपर्ट है। और फिल्म के एंड में हमें इंट्रोड्यूस करवाया जाता है the one, इस फिल्म का मेन लीड एक्टर। और फिल्म की खासियत क्या है कि जो चीज़ तुम्हें फनी लगेगी वो एक्चुअली में मीनिंगफुल होती है। जैसे कि तुम इस मूवी में बहुत से ऐसे सीन देखोगे जहां पे लैंड लेडी कुछ अजीब चीजें कर रही है, हमें लगता है कि ये फिल्म के कॉमेडी पॉइंट ऑफ व्यू से, बट एक्चुअली में वो बात बताना चाहते थे डायरेक्टर कि देखो इसके पास भी पावर है बट अभी वो चीज़ बाहर नहीं आई। और ऐसे कई सारे रेफरेंस आपको फिल्म में उन कैरेक्टर से रिलेटेड देखने को मिलेंगे। 2008 में CJ7 film Stephen Chow की आखिरी फिल्म थी। मलेशिया में यह film highest grossing film of all time बन चुकी थी। ये फिल्म का बढ़िया लगी लोगों को। इस फिल्म का कार्टून भी 2010 में देखने को मिला। बट इसके बाद में Stephen Chow ने एज अ एक्टर अपने रिटायरमेंट ले ली। उसके बाद में उन्होंने किसी भी फिल्म में एक्टिंग नहीं करी, बट उन्होंने अपने डायरेक्शन और राइटिंग वर्क नहीं छोड़ा। और 2013 में फिल्म आती है journey to the west conquering the demons. इस फिल्म को उन्होंने डायरेक्ट किया था और राइट किया था। इस फिल्म की कॉमेडी काफी अच्छी है। मैं बहुत छोटा था और जब फर्स्ट टाइम मैंने इस फिल्म को UTV action पे देखा था तब ये फिल्म मुझे बहुत पसंद आई थी और ये फिल्म काफी बढ़िया लगी मुझे तब से अब तक। इस फिल्म का और kung fu hustle का बनाने का तरीका सेम है। इस फिल्म के अंदर भी धीरे धीरे कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस करवाए जाते हैं और फिल्म का मेन विलन एंड तक सेव करके रखा जाता है। और अगर बात करूं मैं इस फिल्म के बारे में तो ये highest grossing film of that year बन चुकी थी। और फिर आती है 2016 में the mermaid. अभी रिसेंटली मैंने इस फिल्म को देखा और ऑनेस्टली देखो फिल्म की स्टोरी लाइन तो ठीक ठाक है बट कॉमेडी कमाल की है। ये फिल्म बहुत फनी लगी मुझे। एंड जो Stephen Chow का चार्म था कॉमेडी का वो मरमेड में भी बरकरार रहा। बट मरमेड के बाद में जब 2019 आया तब तक ये चार्म खत्म हो चुका था। उन्होंने अपनी 1990 फिल्म किंग ऑफ कॉमेडी का एक सीक्वल या फिर स्पिन जो भी इसे नाम देना चाहो उस फिल्म को बनाया और उस फिल्म ने इतनी कमाई नहीं करी जितनी Stephen Chow की फिल्में करती है। वो film up to the mark नहीं निकली। और उसके बाद में कोविड सिचुएशन लग चुकी है और 2023 आ चुका है। And where is Stephen Chow? तो इंस्टाग्राम हैंडल चेक करने के बाद में Stephen Chow के बारे में पता चला है कि वो अभी इन्फ्लुएंसर्स को अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं, फिल्म बनाने के लिए मोटिवेट कर रहे हैं उन्हें, उनके वीडियो मतलब जो भी बढ़िया वो सोशल मीडिया पर कर रहे हैं, क्योंकि आपका टाइम सोशल मीडिया का बहुत ज़्यादा हो चुका है। और साथ ही साथ अब मैं तुम्हें अगर बताऊं उनके बारे में तो kung fu hustle का कोई सीक्वल नहीं आने वाला। क्यों सीक्वल नहीं आने वाला? क्योंकि देखो तब की कॉमेडी और अब की कॉमेडी में बहुत ज़्यादा फर्क आ चुका है। लैंड लेडी को तुम मोटी कह दो वो चलेगा, अब कहोगे तो शायद लोग ऑफेंसिव हो सकते हैं। और खैर दूसरी बात ये बता दूं कि Stephen Chow ने एक्टिंग से रिटायरमेंट ले ली, डायरेक्शन से नहीं लिए। तो वो अगर अदर कास्ट के साथ में इस फिल्म को बनाएंगे तो शायद वो हो जाए जो किंग ऑफ कॉमेडी के सीक्वल के साथ में हुआ था। बट खैर time is unpredictable, maybe वो वापस आ जाए। तो आज का वीडियो था डायरेक्टर के ऊपर कि Stephen Chow कितने लेजेंड डायरेक्टर है, जिनके बारे में शायद इंडियंस नहीं जानते। जो जानते वो तो अच्छी बात है, बट जो नहीं जानते वो एक बार इन सारी फिल्मों को देख लो। ये सारी फिल्म हिंदी में अवेलेबल एंड कमाल के कॉमेडी है इस फिल्म। खैर ये तो आज पहला वीडियो था इस टॉपिक के ऊपर। ट्रस्ट मी, आने वाले टाइम में मैं और फेमस फेमस लोगों के बारे में बातचीत करूंगा और वीडियो में और ज़्यादा डिटेल और ज़्यादा इंटरटेनमेंट लेके आऊंगा। तो चैनल को करो सब्सक्राइब। मिलते किसी अगले बेहतरीन डायरेक्टर या मूवी के साथ में।